अब यदि इस निकाय की गति के बारे में अध्ययन करना हो तो हम सेंटर ऑफ मास की गति के बारे में अध्ययन करेंगे। और हम जानते हैं कि कोई कण यदि गति कर रहा हो, यानी कि उस पर बल लगेगा, बल लगेगा तो वेग में परिवर्तन होगा, यानी कि यूँ कहें कि उस कण में त्वरण उत्पन्न होगा। तो अब हम सेंटर ऑफ मास के लिए वेग का समीकरण ज्ञात करेंगे। हमने यहाँ पर देखा कि सेंटर ऑफ मास के स्थिति सदिश को हम लिख सकते हैं आर सी एम बराबर summation of M I R I, जहाँ पर आई का मान 1 से लेकर एन तक वेरी कर रहा है, अपॉन एम है। अब इसके दोनों पक्षों में मैं dt से भाग दूं, या फिर यूँ कह सकते हैं दोनों पक्षों का समय के साथ हम अवकलन करें तो हम लिख सकते हैं D R C M upon D T बराबर D upon D T summation of M I R I, जहां आई का मान 1 से लेकर एन तक है, अपॉन एम। हम ये जानते हैं कि किसी भी वस्तु का समय के साथ साथ स्थिति में परिवर्तन वो उसके वेग को दर्शाता है। यहाँ पे आर स्थिति सदिश है और समय के साथ साथ स्थिति सदिश में परिवर्तन उस कण का वेग बताएगा। तो D R C M upon D T को हम लिख सकते हैं सेंटर ऑफ मास का वेग। तो वी सी एम बराबर हो जाएगा one upon M summation of M I D R I upon D T, जहाँ आई का मान 1 से लेकर एन तक वेरी करता है। यहाँ हमने समय के साथ साथ स्थिति सदिश में परिवर्तन लिया है, क्योंकि समय के साथ साथ कणों के द्रव्यमान में परिवर्तन नहीं होगा, समय के साथ साथ इन कणों के स्थिति सदिश में परिवर्तन होगा, इसलिए हमने यहाँ पर D R I upon D T लिया है। अब ये हो जाएगा वन अपॉन एन समेशन, जहाँ आई का मान 1 से लेकर एन तक वेरी कर रहा है, एम आई, और ये D R I upon D T ये बता रहा है वेग किसी भी आयत कण का, मतलब कोई भी कण हम ले सकते हैं, आ, 1 2 3 4, कोई भी आयत कण हम ले रहे हैं उसका वेग बताएगा, उसकी स्थिति में समय के साथ साथ परिवर्तन उस कण का वेग बताएगा। तो यहाँ पर हमने लिखा है वी आई। तो इस प्रकार वी सी एम बराबर हो जाएगा वन अपॉन एम सबमेशन, जहाँ आई वेरी कर रहा है 1 से लेकर N, M I V I. और इसी सूत्र से हम देखें, यदि एम को मैं, अ, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं तो ये हो जाएगा एम वी सी एम बराबर summation of M I V I. ये जो एम सी एम है, एम मतलब पूरे वस्तु का द्रव्यमान, जब उसको सेंटर ऑफ मास के वेग से गुणा कर रहे हैं तो वो सेंटर ऑफ मास का संवेग बताएगा। और ये जो एम आई वी आई का समेशन ले रहे हैं, ये हर कण के वेग का योग बताता है।
तो इस तरीके से जो सेंटर ऑफ मास का संवेग है वो सिस्टम के पूरे कण के संवेग के योग के बराबर होगा। यानी कि पूरे कण का संवेग का योग हम देखें तो वो केवल सिस्टम सेंटर ऑफ मास के संवेग के बराबर होता है। और यदि इस सेंटर ऑफ मास का त्वरण ज्ञात करना चाहें तो हम जानते हैं त्वरण वेग में परिवर्तन की दर होती है। ये जो वेग का समीकरण हमें प्राप्त हुआ है इसका हम स-, अवकलन करते हैं समय के सापेक्ष, तो ये वेग में परिवर्तन की दर को रिप्रेजेंट करेगा और वेग में परिवर्तन की दर यानी कि संवेग। तो इन दोनों पक्षों में हम अवकलन करते हैं समय के सापेक्ष, तो ये हो जाएगा d upon D T of V C M बराबर d upon D T of one by M summation I का मान एक से लेकर एन तक है एम आई वी आई। अब इस सबमेशन में से अब राइट हैंड साइड में हम देखें तो अवकलन में से m बाहर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर किसी भी वस्तु का द्रव्यमान समय के साथ साथ चेंज नहीं होगा। चेंज क्या हो रहा है? वेग। इसलिए हम लिख सकते हैं d V C M upon D T बराबर one upon M summation I का मान एक से लेकर एन तक है M I D V I upon D T, जहां D V I upon D T किसी भी आयत पार्टिकल का त्वरण बताता है, ये उस पार्टिकल का समय के साथ साथ वेग में परिवर्तन बता रहा है, यानी ये आयत पार्टिकल का त्वरण है। इसलिए हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, आ, D V C M upon D T बराबर one upon M summation I का मान एक से लेकर एन तक है एम आई ए आई, और D V C M upon D T यानी कि ये सेंटर ऑफ मास के वेग का समय के साथ साथ अ, परिवर्तन बता रहा है, यानी कि ये सेंटर ऑफ मास का त्वरण बताएगा। इसलिए हम लोग लिखेंगे ए सी एम बराबर one upon M summation I का मान एक से लेकर एन एम आई ए आई। और इस प्रकार सेंटर ऑफ मास के लिए इस त्वरण का समीकरण ज्ञात करने के पश्चात हम सेंटर ऑफ मास पर लगने वाले बल की, आरोपित बल की भी गणना कर सकते हैं। हम जानते हैं बल बराबर होता है द्रव्यमान इंटू त्वरण, यानी कि दोनों पक्षों में यदि मैं m से गुणा करूं, m जो कि पूरे निकाय का द्रव्यमान है, तो ये हो जाएगा m A centre of mass equal to m upon m summation of I का मान एक से लेकर n तक है एम आई ए आई, और ये m इंटू ए यानी कि द्रव्यमान इंटू त्वरण, ये बताता है सेंटर ऑफ मास पर लगने वाले बल को। तो हम लिखेंगे एफ सी एम बराबर सबमेशन आई का मान एन से लेकर वन से लेकर एन तक एम आई ए।
क्योंकि इस समीकरण में m और m cancel हो जाएंगे। और ये एम आई ए आई ये क्या बताता है? द्रव्यमान और त्वरण का जो गुणनफल है वो बल को बताता है। तो यहाँ पर एम आई ए आई ये आयत पार्टिकल वन टू थ्री फोर कोई भी पार्टिकल लिख सकते हैं, आयत पार्टिकल पर आरोपित बल को दर्शाता है। इसलिए हम लोग लिख सकते हैं एफ सी एम बराबर सबमिशन आई का मान एक से लेकर एन तक एफ आई, यानी कि इस सिस्टम के सभी कणों पर लगने वाले बल का जो सदिश योग होगा वो इस आ, सिस्टम के द्रव्यमान केंद्र पर लगने वाले बल के बराबर होगा। बल यहाँ पर सदिश राशि है, इसलिए जब हम लोग योग कर रहे हैं तो यहाँ पर सदिश योग लिया जाएगा और ये सारे कणों का सदिश योग केवल सेंटर ऑफ मास पर लगने वाले बल के बराबर होगा। इसलिए तो जब हम कोई एन कणों वाले सिस्टम की गति का अध्ययन करते हैं तो सभी कणों की गति का अध्ययन करना हमारे लिए पॉसिबल नहीं होता, तो हम केवल उस वस्तु का सेंटर ऑफ मास ज्ञात कर लेते हैं और सेंटर ऑफ मास की गति जैसी होगी वैसे ही वस्तु की गति होती है और यही मानकर हम उस वस्तु के गति का अध्ययन कर लेते हैं। अब संवेग संरक्षण के नियम से हम जानते हैं कि किसी भी वस्तु पर यदि बाह्य बल ना लगाया जाए तो उस वस्तु की स्थिति में, अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं होता। यदि वस्तु स्थिर है तो स्थिर ही रहेगी, यदि वस्तु गतिशील है तो वो उसी वेग से उसी दिशा में निरंतर गतिशील रहेगी यदि उस पर कोई भी बाह्य बल ना लगाया जाए। तो यहाँ पर हम सेंटर ऑफ मास के लिए यानी कि द्रव्यमान केंद्र के लिए संवेग संरक्षण का नियम देखते हैं। सूत्र अनुसार हम देख रहे हैं गति के दूसरे नियम से F बराबर dp upon D T, यानी कि किसी भी वस्तु पर आरोपित बल उसके संवेग परिवर्तन की दर के बराबर होता है। तो हमने यहाँ पर ये सूत्र लिखा और संवेग बराबर होता है द्रव्यमान इंटू वेग। अब यहाँ पर हम सेंटर ऑफ मास की बात कर रहे हैं। सेंटर ऑफ मास का जो संवेग होगा उसको हम लिखेंगे m into V C M, तो F बराबर हो जाएगा d upon D T m into V C M. अब इसी समीकरण में यदि बल का मान शून्य हो, मतलब निकाय पर कोई भी बल नहीं लग रहा हो, तो हम देखते हैं कि d upon D T M V C M भी जीरो होगा।
अब किसी राशि का अवकलन करें और मान जीरो आ रहा हो, इसका मतलब वो नियत राशि है। तो यहाँ से हम देखते हैं एम वी सी एम बराबर नियत होगा। और इस समीकरण को हम देखें तो एम तो नियत है ही है, क्योंकि वो तो वस्तु का द्रव्यमान है। तो यहाँ पर जो वेग होगा वस्तु का वो भी नियत ही होगा। तो इस समीकरण से हम देखते हैं कि वी सी एम बराबर एक नियत राशि होगी। और यहाँ से हम संवेग संरक्षण के नियम को कंक्लूड कर सकते हैं कि यदि किसी वस्तु पर कोई बाह्य बल ना लगाया जा रहा हो तो उसका वेग नियत है, यानी वस्तु उसी अवस्था में है। अगर स्थिर में है तो स्थिर अवस्था में ही रहेगी, यदि गतिशील है तो वो उसी दिशा में उसी वेग से ही गतिशील रहेगी। अब इसी नियम पर आधारित हम कुछ अपने दैनिक जीवन के उदाहरण देखते हैं। बच्चों, आप दिवाली में फटाके जलाते हैं? आपने रॉकेट जलाया है? जब रॉकेट को जलाया जाता है ये ऊपर आसमान में जाता है, और जब ये ऊपर आसमान में बिल्कुल ऊर्ध्वाधर ना होके कोई क्षैतिज दिशा में जाता है तो इसका रास्ता कैसे हो जाता है? परवलयकार। क्योंकि हम जानते हैं कि किसी भी प्रक्षेप का पथ कैसा होता है? परवलयकार। मतलब उसको यदि हम लोग ज़मीन से कोई कोण बनाते हुए फेंकते हैं तो वो परवलयकार पथ के रूप में आगे जाता है। लेकिन रॉकेट तो ऊपर जाते ही आसमान में फट जाता है, क्रैक्स हो जाते हैं उसमें, और उसके जो छोटे-छोटे कण होते हैं पार्टिकल्स, वो इधर-उधर हमको गिरते नजर आते हैं। तो जब रॉकेट फटता है तो उसके पार्टिकल्स जितने भी पॉसिबल परवलयकार पथ होते हैं उसमें गिर जाते हैं। लेकिन इस रॉकेट का जो द्रव्यमान केंद्र होगा उस पर जो कण होगा वो वही रास्ता अपनाएगा जो पहले परवलयकार पथ का था। मतलब उसके पथ की दिशा में, आकार में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, वो अपने पहले ही परवलयकार पथ से आगे की ओर बढ़ेगा। और ऐसा ही एक उदाहरण है ग्रहों की गति। हम जानते हैं कि सूरज के चारों ओर पृथ्वी दीर्घवृत्त में चक्कर लगा रही है और पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा वृत्ताकार पथ में चक्कर लगा रहा है। ये चंद्रमा और पृथ्वी एक सिस्टम का, एक निकाय का निर्माण करते हैं जिसमें कि दो वस्तुएं हैं, एक पृथ्वी और दूसरा चंद्रमा। ये पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में इनका कोई द्रव्यमान केंद्र होगा और पृथ्वी और चंद्रमा दोनों इस द्रव्यमान केंद्र के चारों ओर वृत्ताकार पथ में चक्कर लगा रहे हैं। यदि पृथ्वी का वृत्ताकार पथ देखें तो वो चंद्रमा की तुलना में छोटा है और इस प्रकार ये दोनों ही सेंटर ऑफ मास के चारों ओर वृत्ताकार पथ में चक्कर लगा रहे हैं। लेकिन हम यूँ कहते हैं कि पृथ्वी जो है वो सूरज के चारों ओर दीर्घवृत्त में चक्कर लगा रही है। तो एक्चुअली पृथ्वी और चंद्रमा दोनों तो एक निकाय का निर्माण कर रहे हैं, तो वृत्ताकार पथ में इन दोनों कणों के सिस्टम का द्रव्यमान केंद्र चक्कर लगाता है।
और इसका आकार ये दीर्घवृत्त के रूप में ही होता है। अब एक और उदाहरण लेते हैं, किसी भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट का विस्फोट। हम जानते हैं कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट एक भारी एलिमेंट होता है जिसमें इम्बैलेंस के कारण विस्फोट हो जाता है और वो छोटे पार्टिकल्स में बढ़ जाता है। मान लीजिए कोई रेडियो एक्टिव एलिमेंट दो पार्टिकल्स के रूप में बढ़ रहा है। अब इस दोनों पार्टिकल का सेंटर ऑफ मास अपनी जगह स्थिर ही रहेगा और जब इसमें विस्फोट होगा तो इसके दोनों पार्टिकल इस सेंटर ऑफ मास के विपरीत दिशा में गति करेंगे। एक पार्टिकल एक साइड जाएगा, दूसरा पार्टिकल दूसरी साइड जाएगा। अगर दोनों पार्टिकल्स के द्रव्यमान समान हुए तो वो एक ही वेग से विपरीत दिशा में गति करेंगे सेंटर ऑफ मास के। लेकिन यदि इन पार्टिकल्स के द्रव्यमान अलग-अलग हुए तो जो भारी पार्टिकल होगा वो धीरे या कम वेग से द्रव्यमान केंद्र से दूर जाएगा, जबकि जो हल्का पार्टिकल होगा वो इस भारी पार्टिकल के जस्ट विपरीत दिशा में अधिक वेग से दूसरी ओर जाएगा, जबकि द्रव्यमान केंद्र अपनी जगह पर बना ही रहेगा। अब एक और उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए हमने एक बल्ले को हवा में उछाला है या किसी बॉटल को हवा में उछाला है। ये बॉटल या बल्ला घूमते घूमते आगे की ओर गति करता है। इस बल्ले की या बॉटल की जो गति होती है वो परवलयकार होती है, क्योंकि हमने इसको ज़मीन से कुछ कोण से उछाला है और जब भी, भी हम ज़मीन से किसी कोण से उछालते हैं ऊर्ध्वाधर तल को छोड़कर, तो उसकी गति परवलयकार गति होती है। अब बल्ला तो गोल गोल घूमते हुए आगे की ओर बढ़ रहा है, यानी उसके प्रत्येक कणों की गति देखें तो वो वृत्ताकार होगी, लेकिन उस बल्ले का द्रव्यमान केंद्र वो परवलयकार रूप में गति करते हुए आगे की ओर बढ़ेगा। अब बच्चों हम बात करते हैं दृढ़ पिंड की, यानी कि रिजिड बॉडी। किसी वस्तु को हम दृढ़ तब कहते हैं जब बल लगाने पर भी उसके आकार, उसके आयतन में परिवर्तन नहीं होता। हम जानते हैं कोई भी पिंड बहुत सारे कणों से मिलकर बना होता है और बल लगाने पर भी उनके कणों के बीच में कोई आपेक्षिक गति ना हो, मतलब उनके कणों की स्थिति में कोई परिवर्तन ना हो एक दूसरे के सापेक्ष, तो हम उस पिंड को दृढ़ पिंड यानी कि रिजिड बॉडी का नाम देते हैं। वैसे पृथ्वी पर कोई भी वस्तु दृढ़ पिंड नहीं है। एक आदर्श दृढ़ पिंड होने के लिए वस्तु के कणों में जो सापेक्षिक गति है वो शून्य होनी चाहिए, मतलब कण अपनी जगह पर स्थिर ही होने चाहिए। पर ऐसा कोई भी पिंड नहीं है जिसमें कणों में सापेक्षिक गति ना हो, लेकिन हम ठोस को दृढ़ पिंड के रूप में ले सकते हैं, क्योंकि हम देखते हैं कि ठोस पर बल लगाने से उसके आकार और उसके आयतन में परिवर्तन नहीं होता। तो इस प्रकार सारे ठोस दृढ़ पिंड के उदाहरण के रूप में आते हैं। किसी भी पिंड के लिए जब हम सेंटर ऑफ मास का स्थिति सदिश निकालते हैं तो सूत्र लिखते हैं आर सी एम बराबर one upon M summation I का मान एक से लेकर एन तक है, एम आई आर आई। लेकिन जब दृढ़ पिंड के लिए हम सेंटर ऑफ मास का स्थिति सदिश ज्ञात करते हैं तो उस समय हम समाकलन विधि का इस्तेमाल करते हैं और ऐसे पिंडों के लिए सेंटर ऑफ मास के स्थिति सदिश का फॉर्मूला होता है आर सी एम बराबर one upon M R D M. ये जो डी एम है ये सूक्ष्म तत्व है जिसका द्रव्यमान भी अति अल्प होता है। हम इस पूरे पिंड में एक छोटा सा तत्व लेते हैं जिसका द्रव्यमान भी अति अल्प होता है और इसी को हम डी एम से दर्शाते हैं। तो इस प्रकार यदि हम किसी दृढ़ पिंड के लिए स्थिति सदिश को इस प्रकार लिखते हैं तो इस स्थिति सदिश के, अ, कोऑर्डिनेट्स एक्स वाई जेड होंगे। तो इन एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, एक्स सी एम बराबर one upon M integration X D M. क्योंकि हम एक्स कोऑर्डिनेट निकाल रहे हैं तो हम यहाँ पर एक्स कोऑर्डिनेट लेंगे। यदि हम वाई कोऑर्डिनेट के लिए निकाल रहे हैं तो हम लिखेंगे वाई सी एम बराबर one upon M integration of Y D M. और इसी प्रकार जेड कोऑर्डिनेट के लिए हम लिखेंगे जेड सी एम बराबर one upon M integration of Z D M. यदि दृढ़ पिंड का जो सेंटर ऑफ मास इस कोऑर्डिनेट फ्रेम के मूल बिंदु पर हो, ओरिजिन पर हो, तो हम आर सी एम बराबर शून्य लिखते हैं। तो इसी आधार पर हम एक्स सी एम बराबर भी शून्य लिखेंगे, यानी कि integration of X D M बराबर भी जीरो होगा, वाई सी एम शून्य होगा, यानी कि integration of Y D M बराबर शून्य होगा, और ऐसे ही जेड सी एम शून्य होगा, इसका मतलब integration of Z D M बराबर शून्य होगा। अब दृढ़ पिंड के सेंटर ऑफ मास का सूत्र जानने के बाद हम एक ऐसी वस्तु का, एक ऐसी दृढ़ पिंड का सेंटर ऑफ मास ज्ञात करेंगे जो कि एक रेखा के रूप में हो, यानी कि एक पतली छड़ के रूप में हो।
मान लीजिए हमने एक पतली छड़ ली है जिसकी लंबाई L है। अब ये एक रेखा के रूप में है, ये लीनियर है, यानी ये कोई एक ही अक्ष पर रखी जाएगी, जैसे कि x अक्ष पे, y अक्ष पे या फिर z अक्ष पे। मान लीजिए हमने इस पतली छड़ को x अक्ष पे रखा है। इस छड़ का द्रव्यमान केंद्र हमको ज्ञात करना है। इस छड़ की लंबाई L हमने ली है और इस छड़ का द्रव्यमान कैपिटल M से दर्शा रहे हैं। तो इस छड़ की प्रति एकांक लंबाई का द्रव्यमान हो जाएगा m अपॉन एल। अब इस छड़ में हम dx लंबाई का एक सूक्ष्म तत्व लेते हैं। अब इसकी लंबाई dx है, लंबाई भी हमने सूक्ष्म ली है, तो इसका द्रव्यमान भी सूक्ष्म होगा, अति अल्प होगा। तो इसका द्रव्यमान हम मान लीजिए dm से दर्शा रहे हैं। तो इस सूक्ष्म तत्व का द्रव्यमान dm बराबर होगा m upon L into D x. हमने प्रति एकांक लंबाई के द्रव्यमान को इस dm तत्व की लंबाई से गुणा किया है, तभी तो इस तत्व का द्रव्यमान हमको प्राप्त होगा। अब इस छड़ का जो द्रव्यमान केंद्र होगा वो x अक्ष पे ही होगा, इसलिए हम इसके द्रव्यमान केंद्र का केवल x coordinate ज्ञात करेंगे। मान लीजिए इसका द्रव्यमान केंद्र का x coordinate x C M से दर्शाया जा रहा है और वो मूल बिंदु से x दूरी पर है, तो हम लोग लिखेंगे एक्स सी एम बराबर one upon m integration of x d m, क्योंकि अभी हमने दृढ़ पिंड के लिए सेंटर ऑफ मास का स्थिति सदिशों का सूत्र देखा था, उसके अनुसार ही हम यहाँ पर लिख रहे हैं ये सूत्र। तो एक्स सी एम बराबर होगा वन अपॉन एम। अब यहाँ पर हम लगाएंगे इंटीग्रेशन की लिमिट। ये पूरी छड़ की लंबाई L है और हम स्टार्ट कर रहे हैं इसके स्टार्टिंग पॉइंट से, तो हम यहाँ पर लिमिट लगाएंगे, इसकी सीमा लगाएंगे ज़ीरो से लेकर L x, और यहाँ पर डी एम का मान हो जाएगा m upon L D x. अब इंटीग्रेशन के बाद सारे नियतांक निकाल दिए जाएंगे, तो एक्स सी एम बराबर होगा वन अपॉन एम, ये इंटीग्रेशन के अंदर जो m था यानी कि इस छड़ का द्रव्यमान वो भी बाहर निकल जाएगा, और L इस छड़ की लंबाई वो भी नियत राशि वो भी बाहर हो जाएगी। तो हम लिख सकते हैं m upon m L integration zero to L x d L. अब x का इंटीग्रेशन करते हैं, x का इंटीग्रेशन करेंगे तो इंटीग्रेशन का फॉर्मूला लगाएंगे।
Integration of x power n d x होता है x power n plus one upon n plus one. तो यही सूत्र हमने इस्तेमाल किया, यहाँ x के पावर में वन है तो हम लिखेंगे x power one plus one upon one plus one, यानी कि ये हो जाएगा वन अपॉन एल, एम और एम यहाँ से कैंसिल हो गया, एक्स स्क्वायर अपॉन टू। अब लिमिट लगाएंगे ज़ीरो से लेकर एल। अब जब लिमिट को हल करते हैं तो पहले अपर लिमिट लिखते हैं, फिर माइनस लोअर लिमिट। तो हम लिखेंगे वन अपॉन एल और इस x के स्थान पर पहले हम एक बार अपर लिमिट रखेंगे और माइनस करके लोअर लिमिट। तो अपर लिमिट रखने पर हमें मिलेगा L square upon two minus zero और फाइनली हमें मिलेगा एल अपॉन टू। एक एक एल कैंसिल हो जाएंगे तो एल अपॉन टू मिल रहा है। तो इस प्रकार इस छड़ का सेंटर ऑफ मास इस छड़ के बीचों बीच यानी कि मध्य बिंदु पर प्राप्त होगा। एल बाई टू लंबाई मतलब इस छड़ की मध्य बिंदु होगी। यदि ये सेंटर ऑफ मास इस छड़ का इस कोऑर्डिनेट फ्रेम के मूल बिंदु पर हो यानी इसके ओरिजिन पे हो, उस समय इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा? हम एक्स सी एम बराबर लिखेंगे one upon m integration x d m, पर यहाँ पर इंटीग्रेशन की लिमिट चेंज हो जाएगी क्योंकि अब ये सेंटर ऑफ मास ओरिजिन में है तो छड़ दोनों तरफ समान रूप से वितरित होगा। तो एक साइड हम देखें एल बाई टू लंबाई होगी, दूसरे साइड भी एल बाई टू लंबाई होगी और दोनों विपरीत दिशा में हैं, इसलिए हम लिमिट जब लगाएंगे तो इनको अलग-अलग करने के लिए, इनमें अंतर स्पष्ट करने के लिए हम माइनस एल बाई टू से एल बाई टू तक लिमिट लगाते हैं और उसको जब सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा one upon m into m upon L integration minus L by two से L by two x d d x. अब वही x का इंटीग्रेशन करेंगे तो x x square upon two होगा और अब लिमिट जब हम यहाँ पर रखेंगे तो हमें मिलेगा वन अपॉन एल ब्रैकेट के अंदर L square upon eight minus L square upon eight और ये कैंसिल हो जाएगा एक दूसरे से और हमको फाइनली यहाँ पर मिलेगा ज़ीरो। तो एक्स सी एम बराबर ज़ीरो हो जाएगा। और यही तो हमने पहले भी जाना था कि यदि किसी वस्तु का सेंटर ऑफ मास उसके मूल बिंदु पर हो यानी कि ओरिजिन पर हो तो उसके सारे कोऑर्डिनेट शून्य हो जाते हैं। तो यहाँ पर छड़ एक्स अक्ष में रखी गई थी तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट ज़ीरो होगा। इस छड़ के लिए तो हमने देखा कि इसका द्रव्यमान केंद्र इसके मध्य बिंदु में था यानी कि इसका ज्यामितीय केंद्र था।
पर ऐसे कई वस्तु हैं जहाँ पर उसका द्रव्यमान केंद्र उसके ज्यामितीय केंद्र में नहीं होता, और ऐसा तब होता है जब वस्तु में द्रव्यमान का वितरण समान न हो। यहाँ पर हमने छड़ में देखा कि इस, अ, छड़ में द्रव्यमान का वितरण एक समान था, इसीलिए इसका जो सेंटर ऑफ मास था इसके ज्योमेट्रिकल सेंटर पर ही था। पर यदि वस्तु में द्रव्यमान का वितरण असमान रूप से हुआ तो द्रव्यमान केंद्र कहीं और शिफ्ट हो जाता है। जिस साइड द्रव्यमान अधिक होगा उस साइड इसका द्रव्यमान केंद्र शिफ्ट हो जाता है। जैसे कि हमने दो कणों के निकाय के लिए भी सूत्र ज्ञात किया था, जिस साइड द्रव्यमान अधिक था द्रव्यमान केंद्र भी उस साइड शिफ्ट हो गया था। जैसे कि अभी हमने चर्चा किया था कि सामान्य पिंडों के लिए द्रव्यमान केंद्र और गुरुत्वीय केंद्र दोनों संपाती होते हैं, मतलब दोनों एक ही होते हैं। इसी को हम इस स्केल के जरिए समझने का प्रयास करते हैं। मेरे पास ये स्केल है लकड़ी की और हम देख रहे हैं कि ये आयताकार है, रेक्टेंगल है, और इसमें जो द्रव्यमान का वितरण है वो भी एक समान है, मतलब ये स्केल सभी जगह से बराबर है मोटाई में, तो इसमें द्रव्यमान का वितरण भी एक समान ही है, हम मान के चलते हैं। अब इसका द्रव्यमान केंद्र या गुरुत्वीय केंद्र ज्ञात करने की कोशिश करते हैं। एक्चुअली द्रव्यमान केंद्र वह केंद्र होता है वस्तु में जिसमें पूरे बॉडी का, वस्तु का द्रव्यमान केंद्रित माना जाता है, और इसी पॉइंट पर, इसी केंद्र पर यदि हम सपोर्ट दें तो ये वस्तु बैलेंस्ड हो जाएगी। तो इस स्केल को मुझे बैलेंस करना है। वैसे ये, अ, स्केल 30 सेंटीमीटर की है और जब हम देखते हैं कि किसी भी वस्तु का एक रेगुलर पैटर्न होता है तो उसका द्रव्यमान केंद्र या गुरुत्वीय केंद्र उसके ज्योमेट्रिकल सेंटर पे ही होता है, यानी कि ज्यामितीय केंद्र पे ही होता है। तो ये 30 सेंटीमीटर के स्केल है तो इसका द्रव्यमान केंद्र 15 के आसपास होना चाहिए। तो, अ, मैं पहले तो ये देखते हैं कि ये बैलेंस्ड कहाँ पर होगा। यदि मैं एक साइड इसे, अ, सपोर्ट देती हूँ तो ये दूसरे साइड झुक जाता है, दूसरे साइड से सपोर्ट देती हूँ तो ये एक साइड झुक जा-, झुक जाता है। तो अब इनके बीच में ही कहीं पर द्रव्यमान केंद्र होगा और ज्यामिति के अनुसार इसका 15 सेंटीमीटर पे होना चाहिए। अब मैं स्केल को 15 सेंटीमीटर की दूरी पर यानी कि बीचों बीच पर सपोर्ट दे के देखती हूँ, क्या ये बैलेंस्ड होता है? ये स्केल बैलेंस्ड दिख रहा है हमको, क्योंकि इसका ज्यामितीय केंद्र जो है वो 15 सेंटीमीटर के पास ही होगा और इसी जगह पर इसका द्रव्यमान केंद्र भी है या यूँ कहें इसका गुरुत्वीय केंद्र भी है। अब यदि इस स्केल का द्रव्यमान का वितरण असमान होता तो इसका द्रव्यमान केंद्र बीचों बीच नहीं होता, ये किसी और जगह पर होता। और जैसे कि हमने चर्चा किया था कि द्रव्यमान के वितरण के अनुसार ही द्रव्यमान केंद्र होता है। यदि वितरण, अ, डिफरेंट हो जाए, चेंज हो जाए, तो द्रव्यमान केंद्र भी शिफ्ट हो जाता है। अब मैं इस स्केल के एक साइड में इसका द्रव्यमान बढ़ा देती हूँ, एक्चुअली हम बढ़ा तो रहे हैं वजन, क्योंकि हम यहाँ पृथ्वी की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल भी काम कर रहा है, तो हम तो इसका भार बढ़ा रहे हैं। पर मैं द्रव्यमान कह रही हूँ बच्चों, क्योंकि समान पिंड के लिए ये दोनों ही कॉन्सेप्ट एक ही तरह से लिए जाते हैं। मेरे पास यहाँ पर एक रबर है, इसमें भी कुछ वजन है, इसको मैं इस स्केल के एक साइड रख देती हूँ। जिस साइड रखूँगी उस साइड स्केल का द्रव्यमान बढ़ जाएगा, या यूँ कहे उस साइड स्केल का भार बढ़ जाएगा। अब देखते हैं क्या 15 सेंटीमीटर पर फिर से इसे सपोर्ट दूं तो ये बैलेंस्ड होगी। मैं एक साइड यहाँ पर रखी, 15 सेंटीमीटर में बैलेंस नहीं हो रही है, झुक रही है, बार-बार झुक जा रही है। अब मैं थोड़ा, अ, सेंटर को शिफ्ट करती हूँ, सपोर्ट दूसरे जगह लगाती हूँ। हमने द्वि निकाय वाले सिस्टम में जाना कि जिस साइड द्रव्यमान अधिक होता है ये सेंटर ऑफ मास भी उसी साइड शिफ्ट होता है। तो इस साइड में अगर सपोर्ट लगाऊंगी ये तो बिल्कुल गिरते रहेगा, ये तो बिल्कुल बैलेंस नहीं होगा बल्कि एक तरफ झुक जाएगा। तो अभी मुझे सपोर्ट इस साइड लगाना होगा। 20 सेंटीमीटर पे सपोर्ट दे रही हूँ, नहीं हुआ। 23, 22 के आसपास देखते हैं। और इस प्रकार हम देखते हैं कि 22 पे आने पर ये बैलेंस्ड हो गया, मतलब अब इसका सेंटर ऑफ मास शिफ्ट हो गया जहां पर इसका द्रव्यमान अधिक था। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि द्रव्यमान केंद्र डिपेंड करता है किसी वस्तु में द्रव्यमान के वितरण पर। तो इस प्रकार द्रव्यमान केंद्र डिपेंड करता है कि वस्तु में द्रव्यमान का वितरण किस तरह से है। अब अलग-अलग पिंडों के लिए द्रव्यमान केंद्र कहाँ पर होगा ये देखते हैं।
अब हम नीचे दिए गए सारणी में कुछ सममित आकार के दृढ़ पिंडों का द्रव्यमान केंद्र देखते हैं। एक समान छड़, द्रव्यमान केंद्र की स्थिति छड़ के मुख्य बिंदु पर होगी। वृत्तीय वलय, इसका द्रव्यमान केंद्र इस वलय के केंद्र पर होगा। वृत्तीय चकती, इसका द्रव्यमान केंद्र चकती के केंद्र पर होगा। आयताकार, समांतर चतुर्भुज के आकार का या वर्गाकार पतली चादर, इसका द्रव्यमान केंद्र इसके विकर्णों के काटान बिंदु पर होगा। त्रिभुजाकार पतली चादर, इसका द्रव्यमान केंद्र इसकी मध्यिकाओं के कटान बिंदु पर होगा। बेलनाकार छड़, इस बेलनाकार छड़ का द्रव्यमान केंद्र बेलनाकार छड़ के अक्ष के मध्य बिंदु पर होगा।
गोल, इसका द्रव्यमान केंद्र इसके केंद्र पर ही होगा। शंकु, इसका द्रव्यमान केंद्र शीर्ष को आधार के केंद्र से मिलाने वाली रेखा पर आधार से कुल लंबाई की एक एक चौथाई दूरी पर होगा। घनाभ या घन, इसका द्रव्यमान केंद्र विकर्णों के काटान बिंदु पर होगा। अर्धगोला, इसका द्रव्यमान केंद्र लंबवत अक्ष पर केंद्र से तीन बटे आठ त्रिज्या की दूरी पर होगा। खोखला शंकु, इसका द्रव्यमान केंद्र अक्ष पर आधार से एच अपॉन थ्री ऊंचाई पर स्थित होगा।